गुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। साध संगत जी, आज जो दासी सतगुरु निरंकार दातार आप साध संगत माँ के आशीर्वाद से आप जी के चरणों में जो विचार रखने जा रही है, इन विचारों द्वारा हमें यही समझाया गया है कि सेवा में जब हम सतगुरु की कृपा से दिया हुआ ये धन लगाते हैं तो उसका कितना महत्व होता है। कहते हैं कि तन से, मन से, धन से जो सेवा सिमरन सत्संग करते हैं, उनके सारे कार्य ये सतगुरु रास करते जाते हैं। कहते हैं एक समय की बात है, एक नगर में एक कंजूस राजेश नामक व्यक्ति रहता था। उसकी कंजूसी सब जगह प्रसिद्ध थी। वह खाने पीने पहनने तक भी कंजूसी करता था, पहनने में भी कंजूसी करता था। एक बात उस एक बार उसके घर से एक कटोरी गुम हो गई। इसी कटोरी के दुख में राजेश ने तीन दिनों तक ना कुछ खाया ना कुछ पिया। परिवार के सभी सदस्य उसकी कंजूसी से बहुत दुखी थे। मोहल्ले में भी उसकी कोई इज्जत नहीं थी, क्योंकि वह किसी भी सामाजिक काम में दान नहीं करता था, सेवा नहीं करता था। एक बार उस राजेश के पड़ोस में धार्मिक कथा का आयोजन हुआ। वेद मंत्रों व उपनिषदों पर आधारित कथा हो रही थी। राजेश को सद्बुद्धि आई तो वह भी कथा सुनने के लिए सत्संग में पहुंच गया। वेद के वैज्ञानिक सिद्धांतों को सुनकर उसे भी आनंद आने लगा, क्योंकि वैदिक सिद्धांत व्यवहारिक व वास्तविकता पर आधारित और सत्य असत्य का बोध कराने वाले होते हैं। कंजूस व्यक्ति को भी कथा में आनंद आने लगा। उसकी कोई भी कदर नहीं करता था, फिर भी वह हर रोज कथा में सत्संग में आनंद लेने के लिए आता। और कहते हैं कि उसकी इस तरह कथा सुनने में, सत्संग सुनने में रुचि बढ़ती गई। वैदिक कथा के अंत में लंगर का आयोजन था, इसलिए कथावाचक ने इसकी सूचना दी कि कल लंगर होगा। इसके लिए जो श्रद्धा से कुछ भी लाना चाहे, जो भी सेवा करना चाहे, वह कर सकता है। अपनी अपनी श्रद्धा के अनुसार सभी लोग कुछ ना कुछ लाए। कंजूस के दिल में जो श्रद्धा पैदा हुई थी, वह भी एक गठरी सिर बांध कर सिर पर रख कर लाया। भीड़ काफी थी। कंजूस को देखकर उसे कोई भी आगे नहीं बढ़ने देता था। इस प्रकार सभी दान देकर अपने अपने स्थान पर बैठ गए। अब कंजूस की बारी आई तो सभी लोग उसे देख रहे थे।
कंजूस को विद्वान की ओर बढ़ता देख सभी को हंसी आ गई, क्योंकि सभी को मालूम था कि यह महाकंजूस है। उसकी गठरी को देख लोग तरह तरह के अंदाजे लगाते और हंसते, लेकिन कंजूस को इस बात की बिल्कुल भी परवाह नहीं थी कि लोग उसे देखकर उसकी हंसी उड़ा रहे हैं, उसका मजाक उड़ा रहे हैं। कंजूस ने आगे बढ़कर विद्वान ब्राह्मण को नमस्कार किया। जो गठरी अपने साथ लाया था वह उनके चरणों में रख दी और जब चरणों में रखी, विद्वान ब्राह्मण ने उस गठरी को खोला तो सभी लोग हैरान रह गए। महाकंजूस के जीवन की जो भी अमूल्य संपत्ति, गहने, जेवर, हीरे जवाहरात आदि थे, उसने सब कुछ को दान कर दिया। उठकर वह जब अपनी जगह पर जाने लगा तो विद्वान ब्राह्मण ने कहा, महाराज आप वहां नहीं, यहाँ बैठिए। महाकंजूस बोला, पंडित जी यह मेरा आदर नहीं है, यह तो मेरे धन का आदर है, वरना मैं तो यहाँ पर हर रोज आता था और यहीं पर बैठता था, तब मुझे कोई नहीं पूछता था। ब्राह्मण बोला, नहीं महाराज, यह आपके धन का आदर नहीं है, बल्कि आपके महान त्याग का आदर है, जो आपने श्रद्धा और समर्पण से ये सेवा भाव अपने मन में लाया है। ये आपके मन में सेवा भाव लाने का आदर है। यह धन तो थोड़ी देर पहले आपके पास ही था, तब इतना आदर सम्मान नहीं था जितना कि अब आपके त्याग में है। इसलिए आप आज से एक सम्मानित व्यक्ति बन गए हैं। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है, चाहे ये सच्चाई है या नहीं है, जो भी है, दासी इस बात को नहीं जानती कि इसमें कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है, लेकिन इस कहानी को पढ़कर सुनकर हमें यही शिक्षा मिलती है कि मनुष्य को धन कमाना भी चाहिए और धन कमाने के साथ साथ उस धन में से जो धन कमाया जाता है कुछ ना कुछ धन सेवा भाव में भी सेवा में भी लगाना चाहिए। कहते हैं, वैसे कहते हैं कि जितना कमाते हैं उसका दसवां हिस्सा हमें सेवा परमार्थ में लगाना चाहिए। इससे उसे समाज में सम्मान और इष्ट लोक और परलोक में पुण्य मिलता है। हाँ संगत जी, सेवा करने से तो सुख ही सुख मिलता है। सतगुरु हमें हर पल समझाते हैं कि जो सेवा करते हैं, कहते हैं कि तन दुखी सेवा कीजिए, मन दुखी सत्संग कीजिए और धन दुखी हो तो हम सेवा में धन लगाएं। इस तरह हम तन मन धन तीनों से सेवा सिमरन सत्संग करते चले जाएं। जब हम सेवा सिमरन सत्संग करते हैं तो हमें आनंद आता है, तो यही आनंद हमारा लोक परलोक सुखी करता है। ये सेवा के महत्व के बारे में हमें बताया गया है कि जब हम श्रद्धा और समर्पण वाली भावना लेकर सतगुरु के चरणों में आ जाते हैं, श्रद्धा और समर्पण वाली लेकर मन में भावना शिष्य सदा करता है गुरु के चरण कमल की वंदना। जब गुरु के चरणों में आकर शिष्य अपना तन मन धन सब कुछ समर्पित कर देता है तो यही उसकी सच्ची भक्ति होती है, यही उसकी सच्ची सेवा होती है। इसी तरह हमें समझाया गया है कि हमने अहंकार को भी छोड़ना है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये पांच जो चोर होते हैं, इनको जब छोड़ दिया जाता है तो कहते हैं तभी सत्संग में आनंद आता है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार जब ये छूट जाते हैं तो फिर भक्ति में आनंद आने लगता है। कहते हैं एक बार श्री रामकृष्ण परमहंस जी अपने एक संत के साथ ईश्वर व अध्यात्म चर्चा कर रहे थे। मौसम ठंड का था और शाम हो चुकी थी, इसलिए दोनों एक जलती हुई धूनी के पास बैठे हुए थे। उस समय बगीचे का माली भी वहां कुछ काम कर रहा था। जब माली को भी ठंड का एहसास हुआ तो उसको भी आग जलाने की जरूरत महसूस हुई और उसने उस संत जी द्वारा जलाई गई धूनी में से लकड़ी का एक जलता हुआ टुकड़ा उठा लिया। इस पर संत माली पर जोर से चिल्लाते हुए बोले, धूनी छूने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुमको पता नहीं है कि यह धूनी कितनी पवित्र है। इसके बाद उन्होंने माली को थप्पड़ मार दिए। यह सब देखकर पास बैठे श्री रामकृष्ण परमहंस जी मुस्कुराने लगे, जिसे देखकर संत और भी ज्यादा क्रोधित हो गए। उन्होंने श्री रामकृष्ण परमहंस जी से कहा, आप हंस क्यों रहे हैं? यह आदमी कभी पूजा पाठ नहीं करता और कभी भी भगवान का भजन नहीं करता, फिर भी इसने मेरे द्वारा जलाई गई पवित्र धूनी को अपने गंदे हाथों से छुआ, इसलिए मैंने उसे यह दंड दिया। यह सुनकर श्री रामकृष्ण परमहंस जी ने उस संत से कहा, मुझे तो पता ही नहीं कि मुझे तो पता ही नहीं था कि कोई चीज छूने मात्र से अपवित्र हो जाती है। अभी कुछ ही पल पहले आप आए हो, आप ही तो समझा रहे थे कि यह सारा संसार ब्रह्म के प्रकाश से प्रकाशमान है। अभी इतनी जल्दी अभी इतनी जल्दी आप अपने अभी इतनी जल्दी आपने माली के धुनी स्पर्श करने मात्र से अपना सारा ज्ञान भूल गए हो। माली के धुनी छूने से आप सारा ज्ञान भूल गए हो, जो आप अभी बोल रहे थे कि सारा संसार ब्रह्म के प्रकाश से प्रकाशमान है और ज्ञान को भूलकर आप उसे मारने तक लगे। भला मुझे इस पर हंसी नहीं आएगी तो और क्या होगा। संत कुछ बोल पाते इससे पहले परमहंस जी ने गंभीरता से कहा, इसमें आपका कोई दोष नहीं है। आप जिससे हारे हैं वो कोई मामूली शत्रु नहीं है, वह आपके अंदर का अहंकार है जिससे जीत पाना आसान नहीं है। यह सुनकर संत ने अपनी गलती समझी और मान भी ली। इसके बाद उन्होंने कसम खाई कि अब वह अपने अहंकार को छोड़ देंगे और कभी भी छुआछूत ऊंच नीच का भेदभाव नहीं करेंगे। साध संगत जी, सतगुरु भी हमें जब ब्रह्म ज्ञान देते हैं तो ब्रह्म ज्ञान देते समय हमसे पांच वचन लेते हैं, पांच प्रण हमसे लेते हैं कि हमने इन बातों को मानना है। अगर हम उन पांच प्रणों को मान रहे हैं तो फिर तो सही मायनों में हम ब्रह्म ज्ञान के अधिकारी हैं। पहले प्रण में भी हमें यही बताया गया है कि तन मन धन इस निरंकार प्रभु का है। अगर हम इसका मान रहे हैं, इसके आगे हम समर्पित कर रहे हैं और इसमें हम त्याग भावना रख रहे हैं, फिर तो हम पूरी तरह से इस वचन पर चल रहे हैं। और दूसरा प्रण कि हमने कभी भी जाति वर्ण का अभिमान नहीं करना। निरंकार के बनाए हुए जो ये रचना है, ये संसार है, ये सभी के अंदर एक जैसे ही तत्व लगे हुए हैं, पांच तत्व, और सभी के अंदर ही एक जैसा खून है, सभी के अंदर ही एक जैसी आत्मा है, कोई भेदभाव नहीं है। तो यहाँ पर यही समझाया गया है, कोई ऊंचा नहीं, कोई नीचा नहीं, कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, सभी सतगुरु की नज़र में बराबर हैं। तो हमने सभी के साथ बराबर सम दृष्टि से देखना है और सम व्यवहार करना है, हमने सभी का आदर सत्कार करना है। तभी तो हमें सतगुरु ने समझाया है कि हमने जब Dhan nirankar ji बोलना है तो हमने एक दूसरे के चरणों को स्पर्श करना है, और ऐसे नहीं कि वो दिखावे की भावना से हमने स्पर्श करना है, उसको हमने अपने श्रद्धा भाव से अगर हम नमस्कार कर रहे हैं तो फिर सही मायनों में हमारी वो धन निरंकार भी हो रही है और हम उस वचन पर भी पूरा चल रहे हैं। और तीसरा प्रण हमें बताया है कि किसी के खाने पीने पहनने पर हमने नफरत नहीं करनी है। कोई कुछ भी खाए कुछ भी पिए, हमने किसी को रोका टोकी नहीं करनी है, हमने किसी पे टीका टिप्पणी नहीं करनी, आलोचना नहीं करनी है। हमें जो अच्छा लगता है हमने वो खाना है, पहनना है, पीना है, रहना है। और चौथे प्रण में बताया है कि गृहस्थ धर्म का पालन करना है। हमने अपनी दशा नवा की कीर्त कमाई करके अपनी मेहनत से कमाए हुए धन से अपना और अपने परिवार का गुजारा करना है। किसी का हक नहीं मारना। किसी से अगर पैसा उधार लिया है तो उसका पैसा उसी तरह अपने साफ व्यवहार के द्वारा वापस लौटाना है। किसी के साथ भी हमने ऐसा छल कपट वाला व्यवहार नहीं करना है। और पांचवा प्रण है कि सतगुरु की आज्ञा के बिना इस ज्ञान को नहीं खोलना है। हमसे हमने जो सतगुरु ने ये ब्रह्म ज्ञान दिया है, इस ब्रह्म ज्ञान द्वारा हमें यही समझाया है कि हमने इन पांचों वचनों को मानते हुए अपना जीवन सुखमय बनाना है। इन पांच वचनों को हमने मानना है, तभी हम ब्रह्म ज्ञान के अधिकारी हैं। साध संगत जी, सतगुरु माता जी के चरणों में यही आशीर्वाद मांगते हैं कि सच्चे पातशाह, जिस तरह हमने ब्रह्म ज्ञान लेते हुए ये पांच वचन हमने प्रोमिस किया है कि हम इन वचनों को मानेंगे, इसी तरह हम इन वचनों को मानते हुए अंतिम श्वासों तक सतगुरु के चरणों में अपनी तोड़ निभा पाए। साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.